अगर आपके बच्चे आपके मोबाइल में बहुत ही ज़्यादा इंटरनेट चलाते हैं और आपका सारा इंटरनेट डाटा खतम कर देते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपोर्टेंट है इस वीडियो में मैं आपको कुछ settings बता रहा हूँ जो कि अगर आप अपने mobile में कर लें तो उसके बाद आपके mobile में internet connection ओन होने के बाद भी आपके बच्चे आपके mobile में internet नहीं चला पाएंगे इससे आपको दो फाइदे होंगे पहला तो यह कि आपके बच्चे internet पर फालतू चीज़े नहीं देखेंगे और अपना time पर बाद नहीं करेंगे और दूसरी चीज़ यह कि इससे आपका internet data बच जाएगा और आप खुद उस internet data का इस्तमाल कर सकते हैं तो चली वीडियो श्टार्ट करते हैं और मैं आपको mobile की कुछ settings के बारे में बता देता हूं तो बच्चे सबसे जदा Android mobile में YouTube application का इस्तमाल करते हैं और इसमें cartoons देखकर हमारा internet data वेस्ट करते हैं फालतू में तो यहाँ पर मैं आपको कुछ settings बता रहा हूँ settings को अगर आप कर लें तो उसके बार आपके mobile में सिरफ YouTube application नहीं चलेगी YouTube के अंदर internet नहीं चलेगा बाकी सारी apps नौर्मली काम करेंगे तो आप अपनी हिसाब से देख लिए आपका बचा जिस भी application को यूज करता है जिस भी application में internet data वेस्ट करता है आप उस application का internet connection बंद कर सकते हैं अगर आप उस application का internet connection बंद कर देंगे तो आपके बाकी mobile में तो internet चलेगा लेकिन वो एप नहीं चलेगी चलिए मैं आपको practically समझाता हूँ जैसे कि अभी यहाँ पर मेरा mobile wifi से connected है और यहाँ पर YouTube का जो internet data है वो मैं आपको बंद करके रिखाऊंगा तो यहाँ पर देखिए अभी YouTube application चल रही है तो भी माली जी आपको YouTube application का internet data बंद करना है तो इसके लिए आपको क्या करना है अपने mobile की settings में जाना है यहाँ पर आपको एक option मिल जाएगा यह मिलेगा app management या install apps इसे कुछ आपको option मिल जाएगा जहाँ पर आपके mobile में install सभी apps होते हैं तो यहाँ पर आपको app list पे click करना है और यहाँ पर आपके mobile में जितने भी install apps हैं वो सारे किसारे आजाएंगे तो हमें फिलाल यहाँ पर YouTube का जो internet uses है उसको बंद करना है तो यहाँ पर मैं YouTube को search कर लेता हूँ यह राई YouTube इसको आपको open करना है open करेंगे तो आपके सामने इस पर करगा page open होगा यहाँ पर थोड़ा अलग page open हुआ है लेकिन ज्यादातर मोबाइल में एक दूसरा page open आता है मैं इस मोबाइल में आपको दिखाता हूँ यहाँ तो इसको ले ले लेता है और इसकी settings में हम चलते हैं दोनों में बताऊंगा मैं आपको लेकिन जो commonly हमारे mobile में settings होती है वो किस परकार से होती है वो मैं आपको बता रहा हूँ मैं कोसिस कर रहा हूँ कि ज्यादा तर users के पास जो mobile है या जिस परकार से settings open होगी उस परकार से आपको बता हूँ तो यहाँ पर यह दूसरा mobile में use कर रहा हूँ इसमें भी मैं आपको बताऊंगा तो यहाँ पर फिलाल हमें YouTube अप्लिकेशन ओपन कर लेते हैं तो यहाँ पर देखिए आपको एक option मिलेगा Restrictate Data Usage तो आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको Mobile Data या Wi-Fi जो भी आपको यहाँ पर option मिले आपको वो option यहाँ से हटा देना है तो यहाँ पर देखिए यह जो Internet Usage है वो यहाँ पर ओफ हो चुकी है और यह application इंटरनेट का इस्तमाल नहीं कर पाईगी सेम अगर हम इसकी बात करें इस Mobile की तो इसमें थोड़ी setting अलग है यहाँ पर आपको Data Usage डिटेल पर क्लिक करना पड़ेगा और यहाँ पर देखिए option आपको, दो option मिलेंगे Disable Mobile Data और Disable Wi-Fi इन दोनों को आपको own कर देना है जैसे आप इनको own करेंगे और यहाँ से बेक आकर YouTube application open करेंगे यहाँ से तो यहाँ पर देखिए एक यहाँ पर message आ गया है यहाँ पर आपको इसका on करना होगा तभी YouTube यहाँ पर चलेगा तो यहाँ पर आप कितना ही वेट कर लिए इस application के YouTube के अंदर यह internet नहीं चलने वाला है क्योंकि settings में जाकर हमने YouTube की जो internet connectivity है वो बंद कर दिया तो यहाँ पर यह application नहीं सलेगी थी किसी परकार से अगर आपको किसी दूसरे application का internet usage बंद करना हो तो वो भी आप कर शकते हैं वहती असानी से यहाँ पर मने आपको दोनों mobile हों में करके दिखाया है इसमें भी कर दिया और इसमें भी कर दिया यहाँ पर और यह जो आपने setting अभी on करी थी आपको इसको वापस बंद कर देना है और जिससे आप इसको बंद करेंगे तो आपके जो application है mobile application उसके अंदर फिर से internet सलना स्टार्ट हो जाएगा उसके आप internet connectivity को बंद कर सकते हैं ताकि वो आपका internet waste ना कर पाए दोस्तों आपको यह वीडियो कैसा लगा हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को like और इस चैनल को subscribe जरूर कर ले